आपके स्टोर से सामान राहत तक जटपट पहुँछाने तक बिग्बिस हर कारौबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान ईसे रविंदेची बात करें अगर स्पाइसेस की मसाला कॉम्पलेक्स की तो हमने आज काफी दिनों के बाद मसालों में काफी शांदार तेजी बनते देखी है धनिये में देख रहे हैं कि 9,200 के उपर ट्रेड हो रहा है जीरा देख रहे हैं कि 16,700 के उपर का हई लगा चुका है और हल्दी 10,000 के उपर ट्रेड कर दी नजर आ रही है साड़े 4,000 के उपरी सर्किट के साथ आपको क्या लगता है क्या मसालों में अब यहां से तेजी बनना शुरू हो गई है देखे इसमें एक तो यही है कि excessive rain की बज़े से जो production है वो काफी hamper हुई है और उसी बज़े से anticipation है कि demand जो है वो आने वाले दिनों में increase होती भी दिखेगी और production जिस तरीके से बताया जा रहा है कि कम हुई है तो chances गी है कि turmeric prices और even की jira prices जो ही further upside में ही रहेंगे और दन्या की बात करें तो दन्या में भी chart formations काफी positive बनती भी दिख रही है यहां से chances है कि turmeric में एक हलकी correction देखने को मिल सकती है higher level से लेकिन overall बाकी commodities को देखें तो positive side का ही बनता हुआ दिख रहा है जीरा की बात करें तो जीरा में जरूर यहां से अगर dip मिलता है तो dip के बाद भी हायर side में 17-200 तक के level को target कर सकती है positional basis पे वहीं दनिया की बात करें तो दनिया में भी 9100 के ऊपर आज trade करता हूँ हमने देखा है आप भी chances हैं कि यहां से 9300 तक भी यह commodity higher side में move कर सकती है क्योंकि fundamental इतने ज़्यादा supportive है कि यहां से prices further upside जा सकते हैं को हम यूटिलाइज कर सकते हैं बाइंग ऑपरेटी समझ के और वहां से बाइंग करके चल सकते हैं downside में support दनिया का 89 80 के आसपास का है वहीं जीरा की बात करें तो जीरा में 16-300 का support hold कर रहा है तर्मरिक की बात करें तो तर्मरिक में डिप का वेट करना चाहिए 96-9700 तक की एक commodity downside में अगर fall आती है तो वहीं पर बाइंग करनी बनती है otherwise इस commodity अभी के time के लिए ignore करना चाहिए जी आपके कारोबार के लिए fund और loan जुटाने तक big bliss हर कारोबारी की खुशियों की चाबी खुशियों की अपनी दुकान करना चाहिए